हेलो फ्रेंड्स, फिर से स्वागत है एक नई वीडियो में। फ्रेंड्स, इस वीडियो के अंदर बताने वाला हूँ iPhone 11 में किस तरीके से date and time को चेंज कर सकते हैं। तो फ्रेंड्स, इस वीडियो के अंदर यही से बात करने वाला हूँ। बहुत लोगों को नहीं पता होता है कि date and time को कैसे चेंज करते हैं आईफोन के अंदर, तो ये वीडियो उन्हीं के लिए है। और कई लोगों को ये भी नहीं पता होता है जो वहाँ पे ट्वेंटी फोर आवर्स वाला टाइम होता है उसको कैसे डिसेबल करते हैं ताकि वो ट्वेल्व आवर वाला सेट कर सके। ठीक है फ्रेंड्स, तो इस वीडियो के अंदर यही बात करने वाला हूँ। तो चलिए शुरू करते हैं। सबसे पहले आपको क्या करना होगा, सेटिंग में जाना होगा। सेटिंग में जाने के बाद आपको सबसे ऊपर टॉप में आपको लिखना है रीसेट। रीसेट लिखते ही उसके बाद एक बार आपको यहाँ से कैंसिल कर देना है। कैंसिल करते ही तो फ्रेंड्स, जैसे ही रीसेट लिखते हैं यहाँ पे आप देख सकते हैं रीसेट लिख दिया मैंने। उसके बाद ओके करेंगे। ओके करते ही आप देख सकते हैं यहाँ पे रीसेट करने का ऑल सेक्शन आ जाता है। उसके बाद आपको यहाँ से बैक करना है। बैक करते ही आपको अबाउट सॉफ्टवेयर ये सब वगैरह सब दिख जाएगा। ठीक है, इसी के नीचे आपको कीबोर्ड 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 के ऊपर में आपको देखने को मिलता है ये वाला ऑप्शन date and time. इस पर क्लिक करेंगे। क्लिक करते ही आपका ट्वेंटी फोर आवर्स वाला आपको यहाँ पे ऑन होगा, तो इसको आपको डिसेबल कर देना है। और यहाँ से आप देख सकते हो ऑटोमेटिकली टाइम जोन्स जो सेट है, आप चाहे तो इस पर रख सकते हैं। अगर आप चाहते हैं कि मैं खुद से टाइम को कस्टमाइज़ करूँ, चेंज करूँ, तो इसको ऑफ़ करना पड़ेगा ऑटोमेटिकली टाइम जोन को। उसके बाद इस पर क्लिक करना होगा और यहाँ से डे को सेलेक्ट कर सकते हैं, आप देख सकते हैं। और यहाँ से आप डेट जो टाइम होता है उसको सेट कर सकते हैं। यहाँ से मिनट सेट कर सकते हैं। यहाँ से आप देख सकते हैं ए एम पी एम आप यहाँ से कर सकते हैं। अपने हिसाब से कस्टमाइज़ कर सकते हैं और सेट कर सकते हैं। और यहाँ पे कहीं सेव करने का ऑप्शन नहीं है, तो बस आप इसको सेट कर दीजिए और यहाँ से बैक कर दीजिए, आपका हो जाएगा। लेकिन आप देख सकते हैं यहाँ पे टाइमिंग गलत आ गया है, तो मैं तो क्या है कि मैंने सेट नहीं किया है, मैं तो सिर्फ आपको बताया है। तो date and time पे जाके मैं ऑटोमेटिकली टाइम जोन को ओपन कर देता हूँ। आप देख सकते हैं यहाँ पे सही टाइम शो होने लग गया है। तो गाइस, वीडियो पसंद है तो लाइक शेयर एंड सब्सक्राइब करना मत भूलिएगा। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए नमस्कार, गुड बाय, टेक केयर।